नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल आओ अंग्रेजी सीखें, LetsLearnEnglish। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे शब्द शेयर करूंगी जो कि हम जब इस्तेमाल करते हैं जब हम एक से ज़्यादा लोगों के बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ हिंदी में शब्द लिखे हुए हैं, वे, उन्हें, उनका, उनके, उन्होंने, खुद। ये सब जो है एक से ज़्यादा लोगों के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं और ये दूसरे, हम डायरेक्ट उनसे बात नहीं कर रहे हैं, हम सामने से बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम उनके बारे में बात कर रहे हैं। तो उनको क्या बोलते हैं, वे को हम बोलते हैं दे, उन्हें देम, उनका देयर, उनके देयर्स और उन्होंने खुद मतलब देमसेल्व्स। तो आइए देखते हैं कि इसको हम वाक्य में कैसे इस्तेमाल करते हैं। वे, वे मतलब दे, वे मेरे रिश्तेदार हैं, रिश्तेदार मतलब रिलेटिव्स। तो वे यहाँ पर आया they, they are my relatives. वे वापस आ रहे हैं, दे आर कमिंग बैक। अभी उन्हें, उन्हें मतलब देम, उन्हें आने दो, लेट देम कम। यह कमरा उनके लिए है, this room is for them. तो यहाँ उन्हें और उनके लिए के लिए हमने देम का इस्तेमाल किया है। अभी अगर उनका है, कोई चीज़ उनकी है, तो हम क्या यूज इस्तेमाल करते हैं, देयर। उनका घर नदी के पास है, हम उनके घर के बारे में बात करें तो their house is near a river. उनका कुत्ता हमेशा भौंकता रहता है, their dog is always barking. अभी उनके, अभी यहाँ पर हमने सिंपल सेंटेंस में बताया कि उनका घर जो है नदी के पास है। अब अगर हम यही चीज़ को बहुत जोर दे के बताना चाहते हैं कि ये चीज़ उन्हीं की है, तो हम उनके लिए क्या इस्तेमाल करते हैं, देयर्स। तो उनके मतलब देयर्स। यह गाड़ी उनकी है, तो हम ये जोड़ दे रहे हैं, दिस कार इज देयर्स, ये उन्हीं की गाड़ी है। मैं उनके जैसा बगीचा चाहती थी, I wanted a garden like theirs, कि मुझे उनके जैसा ही बगीचा चाहिए था। अब अगर उन्होंने खुद कोई काम किया है तो हम बोलते हैं देमसेल्व्स। ये वह, यह खुद करना नहीं चाहते, मतलब वे मतलब दे, यह नहीं काम करना चाहते खुद, तो बोलेंगे वे, they do not want to do it themselves. अभी बच्चों ने वह काम खुद किया है, तो बच्चे मतलब children, children did that work themselves, मतलब ये उन्होंने खुद काम किया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और घर बैठे इंग्लिश सीखिए। Thank you.